Hello everyone, welcome to smartshala. और आज की हमारी वीडियो में हम सेट स्क्वायर्स के बारे में आगे जानेंगे। लास्ट एपिसोड में हमने सेट स्क्वायर्स को कैसे रखते हैं, उसमें कौन-कौन से हमारे एंगल्स बनते हैं, उनके बारे में हमने जानकारी ली थी। अब इसी जानकारी को आगे बढ़ाते हुए जानते हैं सेट स्क्वायर को किस तरीके से रखा जाता है, प्लेस कैसे किया जाता है, वो अभी हम जानेंगे। सबसे पहले इसके लिए हम एक रेखा खींच लेते हैं, उसी के माध्यम से ज़्यादा इजी वे में हम जान पाएंगे। ये हमारी ए बी रेखा है। अभी हम सम्स नहीं कर रहे हैं, अभी सिर्फ हम सेट स्क्वायर के बारे में इंफॉर्मेशन ले रहे हैं। सम्स हमारे अभी बाद में शुरू होते हैं। ये हमारी ए बी रेखा अपने आप से हमने ले ली। ये ए बी रेखा लेने के बाद एक सेट स्क्वायर हम लेफ्ट साइड रखते हैं, एक राइट साइड रखते हैं। अब अगर हमें इस ए बी के पैरेलल रेखा खींचनी है सेट स्क्वायर के माध्यम से, तो इसको कैसे पकड़ेंगे, कैसे रखेंगे, ये देखिए। हमें ए बी के समानांतर रेखा खींचनी है, तो हमने ए बी के साथ इसको सेट कर लिया और बहुत हल्का सा स्पेस छोड़ दिया उसके नीचे। चाहे तो आप इसको बस। अब जब हमने इसको यहाँ सेट कर लिया रेखा के, क्योंकि समानांतर है तो जरा सा भी हम इसको ऐसे नहीं रख सकते, या हम इसको ऐसे नहीं रख सकते, या इसको ऐसे नहीं रख सकते। ये हमेशा रेखा के बिल्कुल साथ सेट करके हमने रख लिया। अब ये हमारा सेट हो गया। इसके साथ इस सेट स्क्वायर को मैं इसको थोड़ा सा पीछे ताकि आपको नजर आए। अब इस सेट स्क्वायर को यहां पर रखकर ये भी ध्यान देना है कि ये सेट स्क्वायर आपका ऐसे नहीं हो, ऐसे नहीं हो, इसको बिल्कुल इसके साथ सटा देना है। सटा कर ये सेट कर लिया, इसको कस के ये पकड़ लिया और ये हमारा ऐसे चलेगा, चाहे नीचे पैरेलल है चाहे ऊपर पैरेलल है, तो हम खींच सकते हैं। अब ये देखिए, मैंने ये हमारा ये इससे हमें आइडिया होगा कि हमारा सेट स्क्वायर जरा सा भी हिला नहीं, क्योंकि वापस हम वहां पर ही पहुंच गए जहां ए बी थी। ये मैं आपको इसको चलाने का तरीका बता रही हूँ। ये तो हो गया इस तरीके से। तो अब अगर मुझे पैरेलल रेखा खींचनी है तो मैं अपना हाथ चाहे तो ये मेरा, ये देखिए यहाँ से हटाया, ये हटा सकते हैं। अब इसको पकड़ा और ये पैरेलल लाइन खींच दी। मान लीजिए अगर हमें और पैरेलल लाइन खींचनी है, फिर से इसको सेट किया, इसके साथ रखा और ऊपर भी एक पैरेलल लाइन खींच दी, यहाँ खींच दी। आप कहीं पर भी खींच सकते हैं, कितनी भी पैरेलल लाइंस। तो ये हो गया ए बी रेखा के समानांतर रेखा सेट स्क्वायर की सहायता से खींचना। किसी भी रेखा के पैरेलल हमने समानांतर रेखा खींची। अब अगर हमें यहां से सेट स्क्वायर को एक दूसरे तरीके से चलाने का अलग ढंग, या अब हम पैरेलल रेखा नहीं खींच रहे हैं, मैं आपको सेट स्क्वायर को चलाना बता रही हूँ। मैं एक लाइन फिर से अलग से खींच लेती हूँ ताकि आपके लिए कंफ्यूजन ना हो कि हम क्या कर रहे हैं। वो था समानांतर रेखा कैसे खींचते हैं। अभी हम सेट स्क्वायर को अलग अलग ढंग से चलाना सीखेंगे। अगर ये रेखा ऐसे है और अभी हमने चलाया था नीचे से ऊपर की ओर, अब हम चला रहे हैं लेफ्ट से राइट की ओर, तो कैसे चलाएंगे? अगर हमें अब सेट स्क्वायर लेफ्ट से राइट की ओर लेके जाना है तो हमने वही रेखा के नीचे रखा और ये हमारा सेट स्क्वायर चल रहा है। एक फिक्स रहता है और एक मूव करता है और बहुत आराम से मूव करता है बिना किसी ट्रबल के। अब अगर यहाँ कोई रेखा खींचनी है, मान लीजिए अब यहाँ पर आपको समकोण बनाना है, इस रेखा पर अगर समकोण बनाना है तो समकोण कैसे बनाएंगे? यहाँ से ये रेखा ये छोड़ देंगे, इसको पकड़ लेंगे और यहाँ पर पकड़ के और यहाँ पर रेखा खींच देंगे तो आपका समकोण बन जाएगा। फिलहाल मैं समकोण इसलिए नहीं बना रही हूँ क्योंकि अभी मैं सिर्फ आपको इसको चलाना सिखा रही हूँ। अब मान लीजिए रेखा सीधी नहीं है, टेढ़ी है और हमें इसके इधर कोई रेखाएं खींचनी है तो हम कैसे खींचेंगे? देखिए, क्या अगर हम अपने सेट स्क्वायर को ऐसे रख के चलाएं तो क्या हम इसके पैरेलल रेखा जा रही है हमारी? सोचिए, नहीं ना। हमें अपनी इस रेखा के नीचे इस सेट स्क्वायर को ऐसे सेट करना है कि वो लाइन के बिल्कुल सीध में आ जाए। पहले हमें जिसके पैरेलल या जहां से भी जो भी रेखा खींचनी है, हमें पहले हमेशा अपना एक सेट स्क्वायर उसके साथ सेट करना है, फिर दूसरे को जहां तक वो सेट हुआ, अभी देखो ये यहां तक सेट हुआ, तो दूसरे को उसके साथ पहले ये सेट, फिर दूसरे को उसके साथ सेट किया और फिर इसको चलाया।
जहां मर्जी तक। ये चलाने का ढंग है। अब अगर हमारी ये रेखा, अब अगर रेखा इस डायरेक्शन में, पहले इस डायरेक्शन में थी, अब अगर इस डायरेक्शन में है तो वही तरीका। सबसे पहले हमारा उस रेखा के साथ हमने अपनी लाइन को, अपने सेट स्क्वायर को सेट कर लिया। फिर अब की बार हम यहां रख लेंगे और हमारा सेट स्क्वायर इस तरह से चलेगा लाइन के पैरेलल। अगर हमने इधर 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 रेखाएं खींचनी है तो इसको छोड़ देंगे और यहाँ रेखा लगा देंगे। अगर हमें इधर लगानी है तो इसको फिर से सेट करेंगे, यहाँ रखेंगे और यहाँ रेखा लगा देंगे।